नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
ताजबाग और आसपास के इलाकों में अपना दहशत का साम्राज्य निर्माण करने वाले वंचित अपराधी आबू और फिरोज खान और उसकी गैंग पर पुलिस ने शिकंजा कस लिया है। गैंग के ज्यादातर सदस्यों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अबू गैंग पर मकोका भी लगाया जा चुका है, लेकिन अब अबू गैंग के बाकी सदस्यों या उनसे संबंधित लोगों द्वारा शिकायतकर्ताओं एवं उनके परिजनों को धमकाने के मामले भी सामने आ रहे हैं। खुद को मनपा कर्मचारी बताकर एक महिला शिकायतकर्ता की बहन के घर पहुंची। उसने शिकायतकर्ता के परिजनों को जान से मारने की धमकी दी और आबू और उसके गैंग के खिलाफ किए गए शिकायत को पीछे लेने को कहा गया। इस घटना के बारे में पीड़ितों ने नंदनवन थाने में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने फौजी अकबर खान की शिकायत के आधार पर मामला दर्ज किया है। वे आदर्श नगर दिघोरी की निवासी है। आरोपी महिला का नाम रुबीना पटेल है। जिले में पिछले 24 घंटों में आठ हजार सात सौ चौरासी लोगों की जांच की गई, जिसमें तीन सौ पचासी नए केस सामने आए हैं। नए मामलों में शहर के दो सौ पंद्रह, ग्रामीण इलाकों के एक सौ बावन और जिले के बाहर के अठारह मरीज शामिल हैं। आज चार मरीजों की मौत भी हुई। इसमें तीन मरीज महानगर के और एक जिले के बाहर का है। जिले में पिछले चौबीस घंटों में एक हजार पाँच सौ पैंतालीस मरीजों को डिस्चार्ज किया गया है। जिले का रिकवरी रेट बढ़कर सतानवे दशमलव बीस फीसदी पर आ गया है। जिले में आज जिन सैंपलों की जांच की गई है उनमें शहर के सात हजार एक सौ छियासी और ग्रामीण के एक हजार पाँच सौ अठानवे सैंपल थे। अब तक पाँच लाख छिहत्तर हजार आठ पॉजिटिव सामने आ चुके हैं। इसमें महानगर के तीन लाख अठानवे हजार सात सौ सात, ग्रामीण इलाकों के एक लाख सड़सठ हजार चार सौ इक्यानवे और जिले के बाहर के नौ हजार आठ सौ दस मरीज हैं। जिले में मृतकों की संख्या दस हजार तीन सौ चौबीस है, जिसमें एक हजार छह सौ छियासठ मौतें जिले से बाहर की है। छह हजार बत्तीस मौतें महानगर में दर्ज की गई है, जबकि ग्रामीणों में दो हजार छह सौ छब्बीस मौतें हुई है। हाल ही में आम आदमी पार्टी nagpur ने अपना लीगल सेल स्थापित किया है। इस लीगल सेल का गठन आम आदमी पार्टी के vidarbha समन्वयक देवेंद्र वानखेड़े के निर्देशानुसार किया गया। इस अवसर पर संयुक्त राज्य सचिव अशोक मिश्रा, nagpur सचिव भूषण ढाकुलकर, nagpur के उपाध्यक्ष डॉक्टर शहीद अली जाफरी और शालिनी अरोड़ा मौजूद थे। इस कानूनी प्रकोष्ठ का उद्देश्य आम आदमी पार्टी nagpur के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों के विचारों और कार्यों का प्रचार करना है। ज्यादातर पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता कानून क्षेत्र से जुड़े हैं और लोगों के मुद्दों पर पार्टी की कानूनी नीति तैयार करना इस सेल का कर्तव्य है। इस लीगल सेल का काम विभिन्न हितधारकों को आम आदमी पार्टी की विचारधारा और नीतियों से अवगत कराना है। Advocate Ghulam Mohammad, advocate Tehseen Raza, advocate Maria Firdous, advocate K V Dikshit, advocate Upadhyay, advocate Utkarsh Mehta, advocate Shreyas Bangde, advocate Chhangani, advocate Beni Messi आदि कार्यकर्ता आपके लीगल सेल में शामिल हुए।
बजाज समूह के अध्यक्ष राहुल बजाज को श्रद्धांजलि देते हुए केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि उद्योग जगत में बजाज का महत्वपूर्ण योगदान है। वे सफल उद्यमी व समाजसेवी थे। पद्म भूषण से सम्मानित बजाज से मेरे कई वर्षों से व्यक्तिगत संबंध रहे। दिवंगत आत्मा को ईश्वर शांति प्रदान करे। साल 1920 में बजाज नगर परिसर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। जमनालाल बजाज स्वतंत्र सेनानी और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के बेहद करीबी थे। इस अधिवेशन में उन्होंने अहम भूमिका निभाई। देश की आज़ादी की लड़ाई में उनकी सक्रियता और कांग्रेस के अधिवेशन स्थल की स्मृति में उस परिसर को बजाज नगर नाम दिया गया। आगे चलकर उस परिसर में जमनालाल बजाज की प्रतिमा भी बनाई गई। जमनालाल बजाज उद्योजक स्वर्गवासी राहुल बजाज के दादा थे। गडकरी ने कहा कि महान उद्योगपति स्वर्गीय राहुल बजाज जो करने की ठान लेते थे, वो करके दिखाते थे। उनका योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण एवं सराहनीय था, जो कभी नहीं भुलाया जा सकता। बड़ा ताजबाग इलाके में एक कबाड़ की दुकान में शनिवार देर रात को आग लग गई। देखते ही देखते अग्नि ने रौद्र रूप धारण कर लिया। घटना की सूचना जल्द ही दमकल विभाग को दी गई। दो घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। दमकल विभाग के मुताबिक बड़ा ताजबाग इलाके के मेला मैदान में नासिर खान की कबाड़ की दुकान है। इस दुकान में फ्रिज के पुर्जे और अन्य प्रकार का कबाड़ रखा हुआ था। रात के करीब बारह बजकर चालीस मिनट को अचानक मलबे से धुआँ निकलने लगा। देखते ही देखते आग की लपटें उठने लगी। स्थानीय लोगों ने घटना की सूचना पुलिस व दमकल विभाग को दी। सक्करदरा पुलिस घटनास्थल पर पहुँची। सक्करदरा फायर स्टेशन से दो गाड़ियाँ घटनास्थल पर पहुँची, लेकिन तब तक आग परिसर में और भी फैल चुकी थी। आग के अधिक फैलते ही लकड़गंज फायर स्टेशन से एक और वाहन को बुलाया गया। करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। आग लगने का कारण फायर ब्रिगेड के अधिकारियों को समझ में नहीं आया। हालाँकि आग में दुकान का सामान जलकर राख हो गया है। पीड़ितों ने भारी नुकसान के चलते मदद की गुहार लगाई है। हाल ही में nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अल्पसंख्यक विभाग की शहर उपाध्यक्ष शाहिदा खान ने कलमना थाने में तैनात महिला पुलिसकर्मी मोहना चरडे, सपना रंगारी, पायल गिरिटकर, शिल्पा बघेल का सत्कार किया। इस अवसर पर महिला पुलिसकर्मियों ने शाहिदा खान का सत्कार किया और उन्हें शुभकामनाएँ दी। इस अवसर पर maharashtra प्रदेश कांग्रेस कमेटी अल्पसंख्यक विभाग के nagpur विभागीय उपाध्यक्ष अहमद खान, ब्लॉक पाँच के अध्यक्ष मूलचंद मेहर, प्रभाग चार के अध्यक्ष राजेश कोहाड़, सामाजिक कार्यकर्ता अहद खान तथा पुलिसकर्मी डीपी नरोटे, नरेश रेवतकर, मनीष झारकर आदि उपस्थित थे। अजनी पुलिस स्टेशन के अंतर्गत रामेश्वरी, पार्वतीनगर, काशीनगर, सम्राट अशोक कॉलोनी परिसर में खुलेआम शराब पीने की घटनाएँ दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। दरअसल रामेश्वरी मार्ग स्थित पार्वतीनगर रोड पर एक मिनी बार है। सम्राट अशोक कॉलोनी के सड़कों पर शराब पीने वालों की संख्या बढ़ गई है। असामाजिक तत्वों सहित सड़कों पर शराबियों के कारण रामेश्वरी में नागरिकों की परेशानियाँ बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं।
आपराधिक मामलों में बढ़ोतरी की संभावना भी बढ़ गई है। रामेश्वरी, पार्वतीनगर, काशीनगर, सम्राट अशोक कॉलोनी परिसर में शहर के पुलिस विभाग से पुलिस पेट्रोलिंग बढ़ाकर असामाजिक तत्वों पर अंकुश लगाने की मांग नागरिकों द्वारा की गई है। इस मांग को लेकर nagpur शहर भारतीय जनता युवा मोर्चा द्वारा शहर उपाध्यक्ष भूपेंद्र बोरकर के नेतृत्व में शहर के पुलिस आयुक्त को संबोधित करते हुए एवं इस समस्या पर प्रकाश डालते हुए एक विस्तृत ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन सौंपते हुए भाजयुमो प्रतिनिधिमंडल में मंगेश गाखरे, पंकज जोशी, गणेश ठाकुर, सुमित मानकर, यश चौधरी, राजेश चालीसगांवकर व आकाश आकोलवार उपस्थित थे। हाल ही में हिजाब के मुद्दे पर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कार्यकर्ताओं एवं पदाधिकारियों ने संविधान चौक पर धरना प्रदर्शन किया। पदाधिकारियों ने कहा कि कर्नाटक में हिजाब पहनने को लेकर सांप्रदायिक तनाव फैलाने का प्रयास किया जा रहा है। मामला न्यायालय के समक्ष विचाराधीन है। हमारे संविधान ने देश के प्रत्येक नागरिक को अपनी संस्कृति, धर्म के अनुसार लिबास पहनने की स्वतंत्रता प्रदान की है। अतः इसमें विरोध या मतभेद की कोई गुंजाइश ही बाकी नहीं है। परिणाम स्वरूप इस नियम के अंतर्गत हिजाब या स्कार्फ पहनकर कोई भी छात्र या महिला पाठशाला, कॉलेज, कार्यालय, प्रतिष्ठान या सार्वजनिक कार्यक्रम में आ जा सकती है। दरअसल ये उसका एक संवैधानिक एवं मौलिक अधिकार है। कुछ लोग धर्म के ठेकेदार और तथाकथित संगठन देश के संविधान का उल्लंघन कर रहे हैं। उनके द्वारा डर और खौफ का माहौल बनाया जा रहा है। ऐसे वातावरण में इन छात्राओं की शिक्षा भी प्रभावित हो रही है। अतः इस प्रकार के जुल्म के खिलाफ एआईएमआईएम के पदाधिकारियों ने राष्ट्रपति को संबोधित करते हुए स्थानीय प्रशासनिक अधिकारियों को एक ज्ञापन सौंपा है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि शहर की पुलिस ने वैलेंटाइन डे पर नागरिकों की भीड़ जमा होने वाले सभी जगहों पर पेट्रोलिंग बढ़ा दी है। हम गश्त बढ़ा रहे हैं और नागरिकों या लोगों के एकत्र होने वाले संभावित स्थानों पर प्रतिबंध लागू कर रहे हैं। असामाजिक तत्वों एवं वैलेंटाइन डे का विरोध करने वाले राजनीतिक पार्टी के कार्यकर्ताओं की गतिविधियों पर भी कड़ी नजर रखी जाएगी। शहर में कानून व्यवस्था की स्थिति को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे असामाजिक तत्वों के लिए पुलिस व्यवस्था सदैव तैयार है। अभी तक हमें किसी भी असामाजिक तत्व या संगठन द्वारा वैलेंटाइन डे पर कोई अप्रिय घटना अंजाम देने की योजना के बारे में जानकारी नहीं मिली है, लेकिन हम पूरी तरह से तैयार हैं क्योंकि इस तरह की घटनाएं पहले भी हो चुकी है। नागरिक सोमवार को वैलेंटाइन डे मनाने के लिए पूरी तरह तैयार है और Futala, Maharajbagh, Ambazari garden, Telankhedi, walker street और अन्य स्थानों पर बड़ी संख्या में लोगों के जमा होने की संभावना है। अतः प्रतिबंध लागू किए जा रहे हैं। वन विभाग की एक टीम ने राष्ट्रीय राजमार्ग सात पर पुण्यश्लोक विद्यालय खुमारी के पास सड़क दुर्घटना में मारे गए एक जंगली सुअर के शव को लगभग 1.5 किलोमीटर तक घसीटने के लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के एक ड्राइवर के खिलाफ मामला दर्ज किया है। ये घटना शुक्रवार रात को हुई और लोगों के सामने तब आई जब घटनास्थल के निकट ओरिएंटल कंपनी टोल नाका के एक कर्मचारी ने सड़क पर पड़े एक जंगली सुअर के शव को ड्राइवर द्वारा गाड़ी के जरिए घसीटने का वीडियो बनाया।
कर्मचारियों द्वारा इमरजेंसी कॉल भी किया गया। देखते ही देखते वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वन विभाग ने घटना की जांच के लिए अजिंक्य भाटकर, डॉक्टर भरत सिंह हाड़ा, उपवन संरक्षक nagpur को घटनास्थल पर भेजा। अधिकारियों ने वन संरक्षक नरेंद्र चांदेवार को संबंधित वाहन चालक के खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश दिया। घटनास्थल पर मौजूद ओरिएंटल टोल नाका के कर्मचारी एवं रामटेक के वन अधिकारी रितेश भोंगाड़े आरोपी चालक वडम्बा निवासी गणेश बागमारे तक पहुंचने में कामयाब हुआ। आरोपी के खिलाफ वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम 1972 के संबंधित धाराओं के अंतर्गत मामला दर्ज किया गया है और उसके वाहन को जब्त कर लिया गया है। कार्रवाई के दौरान भोंगड़े के साथ गजानन शेटे, भाग्यश्री राठौड़, भगवान गोमाजे, उमेश सोदगिरे आदि वन विभाग के कर्मचारी उपस्थित थे।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।